दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि Google Pay में मैनुअली रेफ़र कैसे कर सकते हैं। किसी किसी फ़ोन में होता है क्या कि पहले से Google Pay इंस्टॉल्ड होता है। जैसे इसमें भी आप देख सकते हैं Google Pay पहले से इंस्टॉल है, तो हम इसमें कैसे रेफ़र करेंगे और कैसे हमें रेफरिंग का जो हमें cashback है वो आएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जो फ़ोन में पहले से Google Pay इंस्टॉल नहीं है तो उसमें आप आसानी से उसे रेफ़र करेंगे और वो आपके रेफ़र लिंक को क्लिक करेगा और क्लिक करने के बाद ये डायरेक्ट क्या करता है कि प्ले स्टोर पे खोलता है। तो उसमें तो दिक्कत नहीं है, लेकिन जो फ़ोन में पहले से ही Google Pay इंस्टॉल्ड है तो उसमें ही प्रॉब्लम आता है और उसमें ही हम क्या करते हैं, रेफ़र नहीं कर पाते हैं। तो ये वाले फ़ोन में पहले से इंस्टॉल है बट अपडेट नहीं है, तो हम इसे पहले अपडेट कर लेते हैं। ये हमारा पूरी तरीके से अपडेट हो चुका है। अब हम इसे क्या करते हैं, अपना फ़ोन नंबर डालते हैं और ये मेल मेल याद रखना होगा कि कोई भी फ्रेश मेल डाले। जो मेल से पहले Google Pay खुला हुआ है, अगर वो वाला मेल यहाँ पर डाल देंगे तो आपको रेफ़र करने का नहीं देगा। तो आप जो भी मेल डालें, एक तो नया बना लें या फिर जो मेल डालें जो कभी Google Pay में रजिस्टर नहीं हुआ हो। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर डायरेक्ट आपको ऐड बैंक नहीं करना है। ऐड बैंक करने से पहले आप ये प्रोफाइल पे जाना है और यहाँ पर थ्री डॉट पे जाना है और रेफरल कोड पे जाना है और मैनुअली आपको रेफ़र कोड यहाँ पर डालना पड़ेगा। जो आपका फाइव डिजिट का, सिक्स डिजिट का रेफ़र कोड है वो आपको यहाँ पर डालना पड़ेगा। तो मैं अपना यहाँ पर डाल देता हूँ। ये जब आप डालें तो बड़े ही केयरफुली के साथ डालें, क्योंकि कोई भी अगर डिजिट गड़बड़ हो जाता है तो फिर आपको बोनस नहीं आएगा। ये रेफ़र कोड मेरा बेहतरीन से काम कर गया है। अब हम पेमेंट करने का कोशिश करते हैं। पेमेंट करने से पहले आपको बैंक ऐड करना पड़ेगा। बैंक हमारा सक्सेसफुली ऐड हो चुका है। अब हम पैसे ट्रांजैक्शन करके देखते हैं कि हमारा cashback आता है नहीं। जब तक कि आप फर्स्ट ट्रांजैक्शन नहीं करेंगे तो cashback नहीं आएगा। कुछ भी अमाउंट का आप यहाँ पर ट्रांजैक्शन कर दें।